अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका BABLOO LAHORI। भाई रिसेंटली जो पैसा बर्बाद फ़ोन्स पे मैंने video बनाई है ना, लिटरली ढेर लगा दिया कमेंट्स का वहाँ पे कि पैसा बर्बाद होने से तो बचा लिया है, अब ये भी बता दो कि पैसा वसूल डिवाइसेस कौन सी है, मतलब कहाँ पे लगाना है ये पैसा। तो आज मैं आपको Best Paisa Wasool devices बताने वाला हूँ, कोई बीस पच्चीस हज़ार रुपये से लेके हंड्रेड के की रेंज तक। मेरे हिसाब से जो भी बेस्ट फ़ोन है ना वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से, दो कैटेगरीज में, एक तो Box Packed की और दूसरी Kit Phones भी, जो बेस्ट है वो मैं आपको बता दूंगा इस video में। देखो video हेल्पफुल लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा इस video को लाइक किया करो, शेयर किया करो, ताकि अगले भी किसी बंदे का फ़ायदा हो सके। और अगर चैनल ही सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो ताकि आगे आने वाली वीडियोस आपसे मिस ना हो। देखो बीस पच्चीस हज़ार रुपये से स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल एक लो एंड बजट में कंसीडर करता हूँ इसको। और यहाँ पे आपको एक नॉर्मल यूज़ वाला फ़ोन मिल जाए, अच्छा हो, वही बहुत है। तो एक इंपोर्टेड Kit Phone है Aquos sense 5G, बिल्कुल कॉम्पैक्ट साइज़ में आता है, फाइव जी फ़ोन है, स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी है, उसमें बैटरी भी ठीक है, चार्जिंग भी ठीक है। बीस इक्कीस के आसपास नॉन पी टी है, अठतीस पचास टैक्स है, पच्चीस के नीचे ऑफिशियल पी टी ए बन जाता है। डिटेल में रिव्यू अवेलेबल है, वो आप देख सकते हो, लिंक उनके सबके डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा। बहरहाल ये फ़ोन आप ले सकते हो Aquos sense 5G। और अगर आप Box Packed में जाना चाहते हो तो रियलमी का जो नोट फिफ्टी रिसेंटली आया, साढ़े बाईस हज़ार रुपये में मिल रहा है, चार जी बी चौंसठ जी बी वाला, दो साल की वारंटी है जिसकी। नॉर्मल यूज़ में आप ले सकते हो। रियलमी के जो फ़ोन्स हैं वो लॉन्ग टर्म यूज़ में ठीक रहते हैं, बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ के लिए नहीं है ना, नॉर्मल हार्डवेयर है, पैसे भी नॉर्मल है उसके, तो ये ले सकते हो। या फिर रियलमी का जो सी फिफ्टी वन है, अगर आपको वो स्लाइटली यूज़ में चार एक सौ अट्ठाईस वाला तेईस, साढ़े तेईस या चौबीस के आसपास मिले तो आप ये नोट फिफ्टी की जगह उसको देख सकते हो। और अगर नहीं मिलता तो फिर इसको लेना चाहते हो, बजट लिमिटेड है, ये भी देख सकते हो। जेड टी वो पाकिस्तान में आया, उसका एक फ़ोन है ए सेवेंटी टू एस, वो आप देख सकते हो। आज जब ये video मैं बना रहा हूँ तो वो मार्केट में अवेलेबल है, साढ़े तेईस के आसपास प्राइस है, चार एक सौ अट्ठाईस में आता है, फीचर्स उसके भी अच्छे हैं और मैंने उसको रिव्यू भी किया हुआ है। मतलब पैसों के हिसाब से नॉर्मल यूज़ के लिए एक अच्छा फ़ोन है। और एक रेडमी थर्टीन सी है जिसको मैंने पैसा बर्बाद वाली video से निकाल दिया था क्योंकि उसको प्राइस कट काफ़ी लग चुका है, लेकिन उसमें ना स्टिल प्रॉक्सिमिटी सेंसर के सॉफ्टवेयर के ग्लिचेज ऐसे हैं कि उसको अभी मैं इस लिस्ट में नहीं रख रहा, तो उस फ़ोन को अभी अवॉइड ही करना। बजट को तीस से पैंतीस हज़ार रुपये वगैरह शिफ्ट करते हो तो यहाँ पे कौन से पैसा वसूल फ़ोन्स हैं, तो पहले जो Box Packed है उनमें आपको वीगोटेल नोट ट्वेंटी फोर मिल जाएगा, उनतीस साढ़े उनतीस के आसपास आज की मार्केट में भी अवेलेबल है फ़ोन। हीलियो जी नाइन्टी नाइन जैसा जो हार्डवेयर है सबसे कम पैसों में देने वाला ये फ़ोन है। ऊपर से पैसों के हिसाब से कैमरा ने भी थोड़ा सरप्राइज़ किया मुझे कि कैमरास भी काइंड ऑफ डिसेंट लग रहे थे, बैटरी भी ठीक है, चार्जिंग वाले साइड पे डिटेल में मैंने रिव्यू किया हुआ है, आप इसको देख सकते हो। साढ़े उनतीस के आसपास ये फ़ोन रिकमेंडेड है, आप इसको देख सकते हो। उसके बाद ना दो फ़ोन्स आते हैं Box Packed में, जिनमें से एक सेलेक्ट करूंगा मैं। एक है इन्फिनिक्स हॉट फोर्टी, साढ़े तैंतीस चौंतीस के आसपास मार्केट में मिल रहा है, और दूसरा है टेक्नो का स्पार्क टेन प्रो, छः मंथ पुराना फ़ोन है, ये आजकल साढ़े अट्ठाईस उनतीस के आसपास मार्केट में मिल रहा है। दोनों के फीचर ऑलमोस्ट सेम है, डिज़ाइन में थोड़ा डिफरेंस ही है, ज़ाहिर है दोनों डिफरेंट ब्रांड्स के हैं तो मतलब ट्रांशन होल्डिंग ही ब्रांड है दोनों, तो बहरहाल सिर्फ चार्जिंग का डिफरेंस है। इन्फिनिक्स में I think तैंतीस वाट है, दूसरे में इसमें अठारह वाट है, ये ज़्यादा डिफरेंस नहीं क्रिएट करती। तो स्पार्क टेन प्रो को मैं लिस्ट में रखूँगा क्योंकि ये आपको ज़्यादा इकोनॉमिकल, ज़्यादा सस्ता मिल रहा है, तो इस फ़ोन को आप ले सकते हो। उसके बाद जी रेडमी बारह की जो प्राइस है वो पैंतालीस हज़ार रुपये से गिरती पड़ती गिरती पड़ती, अभी वो जो फ़ोन है वो आठ एक सौ अट्ठाईस वाला जो वेरिएंट है वो कोई साढ़े बत्तीस या बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास मिल रहा है। तो हीलियो जी एटी एट है, उसमें भी जैसे स्पार्क टेन प्रो अभी मैंने आपको रिसेंट बताया, तो नॉर्मल टाइप के यूज़ के अंदर ना ये फ़ोन आप रेडमी जो बारह है इतने पैसों के हिसाब से आज की मार्केट में ले सकते हो। बिल्ड क्वालिटी आपको थोड़ी सी प्रीमियम लगेगी, बहुत ज़्यादा कैमरा से एक्सपेक्ट नहीं करना, बहुत ज़्यादा हैवी गेमिंग नहीं करनी, हाँ नॉर्मल यूज़ में ठीक है ये फ़ोन। और छत्तीस हज़ार रुपये की रेंज में एक फ़ोन आपको और बॉक्स पैक में रिकमेंड करना चाहूँगा, जो प्रीवियसली अभी मैंने पैसा बर्बाद फ़ोन वाली लिस्ट में डाला था, लेकिन अभी उसकी ज़मानत हो चुकी है क्योंकि उसकी प्राइस अच्छी हो चुकी है। डिवाइस है रियलमी सी सिक्सटी सेवन, इसको दो मंथ पहले रिव्यू किया था, रियलमी ने बहुत बुरी प्राइसिंग की इसकी फोर्टी अपना फिफ्टी थ्री थाउजेंड। तभी मैंने रिव्यू में आपको बताया था कि ये चालीस हज़ार रुपये से ऊपर का फ़ोन नहीं है, चालीस पे इस फ़ोन को आने दो, अभी फाइनली फ़ोन चालीस पे आ चुका है, इनवॉइस और डिस्काउंट के बाद मार्केट में छत्तीस के आसपास मिल रहा है। तो ज़ाहिर है इतने पैसों के हिसाब से अब इस फ़ोन को लेना बनता है, इसकी ज़मानत भी अप्रूव हो गई है और नॉर्मल जो डे टू डे यूज़ है ना उसके हिसाब से परफेक्ट चलेगा। लाइक सोशल मीडिया पे यूज़ करना है, मल्टीमीडिया पे यूज़ करना है, कुछ कैमरा फोटोज़ के लिए यूज़ करना है, ठीक है। जो इसका हार्डवेयर है स्नैपड्रैगन सिक्स एटी फाइव का, डे टू डे जो टास्क है अगर प्राइस कैटेगरी के हिसाब से देखा जाए तो अच्छा हैंडल कर लेगा। और रियलमी की जो फ़ोन है वो नो डाउट यार रियलमी एक बहुत अच्छा ब्रांड है, इनके लॉन्ग टर्म में फ़ोन बड़े रिलायबल होते हैं, बट थोड़ी सी सेंसेबल प्राइसिंग करने की इनको ज़रूरत है, वो वाली प्राइसिंग जो स्टार्ट में एग्रेशन दिखाते थे। बहरहाल रियलमी सी सिक्सटी सेवन अगर कोई बंदा लेना चाहता है तो छत्तीस हज़ार रुपये की रेंज में ये भी फ़ोन अब वर्थ it है, इसको ले सकते हो। और जो इंपोर्टेड Kit phones है इस कैटेगरी में, तो वहाँ पे आपको तगड़े फीचर्स मिल जाते हैं, कुछ अलग ही थोड़े बहुत कंप्रोमाइज़ उनके भी हैं, जैसे बॉक्स पैक में आपको परफॉर्मेंस तगड़ी नहीं मिलती, आपको बैटरी शैटरी इस तरह की, तो कंप्रोमाइज़ दोनों साइड पे ही है। तो ये यूज़र पे डिपेंड करता है उसको क्या चाहिए। अब देखो अच्छी तगड़ी परफॉर्मेंस चाहिए तो दो सोनी के फ़ोन आते हैं तीस से पैंतीस की कैटेगरी में। एक तो है एक्सपीरिया फाइव, ये तीस हज़ार रुपये की रेंज में मिलता है, मार्केट प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे डिफर कर सकती है। अठतीस पचास इसका टैक्स है, ये ऑफिशियल पीटीए भी हो जाता है, छः चौंसठ में आता है, होता ये सिंगल सिम है, लेकिन स्नैपड्रैगन आठ सौ पचपन का हार्डवेयर है, सिक्सटी एफ एस की तगड़ी गेमिंग करवाता है, मल्टीमीडिया के लिए डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है। तो एक्सपीरिया फाइव आप देख सकते हो, या फिर एक्सपीरिया जो वन है ये तीस हज़ार रुपये की कैटेगरी में नॉन पीटीए मिलता है, ये ऑफिशियल पीटीए नहीं हो सकता क्योंकि इसका टैक्स बहुत ज़्यादा है। इसको भी मैंने रिव्यू किया, गेमिंग इसकी मैंने टेस्ट की है, बड़ी कमाल की गेमिंग करवाता है ये। और हाँ मेटल ग्लास बिल्ड क्वालिटी है, थोड़ा बहुत हीट करते हैं, गर्मियाँ आने वाली हैं तो ये चीज़ अपने माइंड में थोड़ा रखना। और एल जी के दो फ़ोन्स आते हैं, एक तो एल जी जी एट है और एक है L G G eight X. अब ये जो L G G eight thin Q है ये भी तीस की कैटेगरी में मिलता है, जी एट एक्स आजकल बत्तीस तैंतीस के आसपास चल रहा है। ये दोनों सर्वर अप्रूव होते हैं, ऑफिशियल अप्रूव नहीं आते, होते सिंगल सिम है, सिम चलती रहती है, छः एक सौ अट्ठाईस वाले ये वेरिएंट्स हैं। और तगड़ी गेमिंग, जिन्होंने गेमिंग करनी है ना वो हजरात इन फ़ोन्स की तरफ देख सकते हैं। और बैटरी में थोड़ा बहुत मतलब इनका जो नंबर है वो पाँच पाँच हज़ार एम एच की बैटरीज नहीं होती, छोटी होती है, तो कंप्रोमाइज़ थोड़ा बहुत करना ही पड़ेगा। और एक किसी कैटेगरी में moto one five G phone आता है जिसकी बैटरी तगड़ी है, कैमरा प्राइस के हिसाब से तगड़े हैं, मतलब तीस बत्तीस के आसपास मिल जाता है। ये भी सिंगल सिम होता है, सर्वर अप्रूव में आता है और नाइन्टी हर्ट्ज़ वाला full H D plus display भी है, मल्टीमीडिया कंटेंट के लिए ठीक है।
फोर्टी एफ की डिसेंट गेमिंग भी करवाता है, ये भी आप देख सकते हो। प्राइस को शिफ्ट करते हैं ऊपर को चालीस पैंतालीस की रेंज में कौन से पैसा वसूल फ़ोन्स हैं, तो पहले बॉक्स पैक की कैटेगरी देखते हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा खिचड़ी बनी हुई है, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। अब देखो 40 के आसपास एक फ़ोन आया हुआ आजकल, Pova five pro five G, five G hardware के साथ आता है फ़ोन। जब लॉन्च हुआ था साठ हज़ार रुपये पे हुआ था, उस टाइम पे रिव्यू में रगड़ा गया मेरे हाथों क्योंकि ओवर प्राइस था। अभी प्राइस ठीक है, चालीस इकतालीस में आप देख सकते हो। आर जी बी स्टाइल का डिज़ाइन भी है, सिक्सटी एट वाट की चार्जिंग भी है इसका, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का I P S display भी है, टच रिस्पॉन्स का कंपैरेटिवली काफ़ी बेटर है। तो अच्छी परफॉर्मेंस के साथ ठीक है, फ़ोन समझ में आता है, इतनी कैटेगरी में आप इस फ़ोन को ले सकते हो। कुछ लोग इसका बैटरी ड्रेन का मुझे कह रहे थे यार बैटरी ड्रेन हो रहा है, लेकिन मैंने जितना इस फ़ोन को यूज़ किया मेरे पास कोई ऐसा इशू नहीं था। जितना यूज़ करो उसी हिसाब से बैटरी जाती है। तो पोवा फाइव प्रो फाइव जी कोई इशू नहीं है, इस फ़ोन को आप देख सकते हो, मतलब पैसों के हिसाब से अच्छा फ़ोन है। कैमरा पे बहुत ज़्यादा ना एक्सपेक्ट करना इस पर। उसके अलावा जो इन्फिनिक्स नोट थर्टी चालीस हज़ार रुपये में लेने वाला था, वो नोट थर्टी का प्रोग्राम कैंसिल करो भाई, क्योंकि चार पाँच हज़ार रुपये और लगाओ आपको नोट थर्टी प्रो मिल जाएगा। क्योंकि देखो जहाँ पे चालीस लगा रहे हो, पाँच और लगाओ, चीज़ आपको बड़ी बेटर मिल जाएगी। ये वही फ़ोन है नोट थर्टी प्रो जो साठ में लॉन्च हुआ था और ब्लैक माफिया इसको अस्सी पचासी नब्बे हज़ार रुपये पे भी बेचता रहा है। और इमेजिन करो उन बंदों को जिन्होंने नब्बे हज़ार रुपये पे इस फ़ोन को लिया, आज उसकी प्राइस देखो कहाँ पे है। इसीलिए मैं आपको मना करता हूँ कि जब कोई फ़ोन लॉन्च होता है, ब्लैक मार्केट चल रही होती है, मत भाई बाय किया करो, आपका पैसा डूबता है, ब्रांड्स को कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। तो पैंतालीस हज़ार रुपये में नोट थर्टी को छोड़ो इन्फिनिक्स का, नोट थर्टी प्रो लो। इसी तरह चालीस में आप कैमन ट्वेंटी छोड़ो टेक्नो का, कैमन ट्वेंटी प्रो आपको चौवालीस हज़ार रुपये में मिल रहा है भाई, वो ले लो। अब इनके फ़ोन्स के रिव्यू देखने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा, ज़्यादा डिटेल आप उन्हीं में देख सकते हो। और रेडमी का एक फ़ोन है नॉर्मल टाइप के यूज़ के लिए, अगर आप लेना चाहते हो तो वो ले सकते हो, वो है रेडमी नोट बारह। ये भी साठ हज़ार रुपये से मूव होता होता तकरीबन बयालीस तैंतालीस के आसपास इस टाइम पे मिल रहा है। बट मैं सुजेस्ट आपको ये करूंगा कि इसको बॉक्स पैक में मत लो, स्लाइटली यूज्ड में देखो, ये कोई पैंतीस छत्तीस के आसपास आपको मार्केट से मिल जाएगा। मल्टीमीडिया टाइप के यूज़ के लिए ठीक है, कैमरा से ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना, और मतलब परफॉर्मेंस भी बस नॉर्मल है। हाँ वैसे देख सकते हो एज ए मल्टीमीडिया यूज़र। अगर आप चालीस पैंतालीस की रेंज में तगड़ी सी गेमिंग करना चाहते हो, फिर आपके पास दो Kit phones में ऑप्शन अवेलेबल हैं। एक तो है एक्वस आर फाइव जी, ये बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी में आता है, कोई अठतीस के आसपास ये आपको मिल जाएगा नॉन पी टी ए में। मार्केट टू मार्केट थोड़ा प्राइस ऊपर नीचे हो सकती है। और दूसरा ये कि अठतीस सौ पचास इसका पी टी ए टैक्स है, तो ये ऑफिशियल पी टी ए हो जाता है। उसके अलावा ये गेमिंग के लिए आप कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव का हार्डवेयर है। कैमरास के लिए फ़ोन नहीं बने हुए, कैमरास बस एवरेज टाइप के ही होते हैं इनके। गेमिंग तगड़ी करवाता है, रिव्यू मेरा अवेलेबल है, वो आप देख सकते हो इसके ऊपर। और दूसरा ये कि बैटरी का नंबर इतना बड़ा नहीं होता, सैंतीस सौ कुछ एम एच की बैटरी है, ये भी चीज़ आपके माइंड में रहे। दूसरा फ़ोन है यहाँ पे फुजित्सु का एरोज एफ फिफ्टी वन ए, इसमें भी स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव का हार्डवेयर है, ये भी कुछ चालीस के आसपास आपको फ़ोन मिल जाता है। तो इतने पैसों में ये भी फ़ोन आपको तगड़ी गेमिंग करवाएगा, कैमरा इसके भी मज़े के नहीं है, बैटरी इसकी भी चार हज़ार एम एच की होती है। तो परफॉर्मेंस वाइज ये दोनों Kit phone तगड़ी ऑप्शंस हैं, गेमिंग के लिए आप ले सकते हो।
बट ये भी अपने माइंड में रखना है कि कल को खुदा न खास्ता कोई पार्ट्स की ज़रूरत होगी तो ये जो Kit phones होते हैं, जो मोस्टली अनपॉपुलर Kit phones हैं, इनके फिर पार्ट्स नहीं मिलते, हार्डवेयर तो इनके बड़े तगड़े होते हैं। पचास से पचपन हज़ार रुपये की रेंज में पैसा वसूल की कैटेगरी में कौन से फ़ोन्स आते हैं, अगर Box Packed में देखते हो तो सिर्फ एक ही फ़ोन रिकमेंड कर पाऊंगा, वो है टेक्नो का स्पार्क ट्वेंटी प्रो प्लस, जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है, एज डिस्प्ले वाला फ़ोन है, कोई बावन हज़ार रुपये के आसपास मिल जाता है। डेफिनेट इसके भी थोड़े वो प्रोज एंड कॉन्स हैं, वो आप मेरी रिव्यू video में देख सकते हो, लेकिन मैं ओवरऑल रिकमेंडेशन की बात करूं तो हाँ, स्पार्क ट्वेंटी प्रो प्लस की तरफ आप देख सकते हो। Kit phones में कोई तगड़ी ऑप्शन चाहिए तो वो इस रेंज में आपको काफ़ी मिल सकती हैं। इनमें lg v60 है, तगड़ा हार्डवेयर है, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव का, तगड़ी गेमिंग करवाता है, ओलेड डिस्प्ले भी है, बड़ी बैटरी भी है, डिटेल में रिव्यू अवेलेबल है, वो आप देख सकते हो। पचास की कैटेगरी में आपको नॉन पीटीए मिलता है, अठतीस पचास टैक्स है, ऑफिशियल पीटीए हो जाता है। बट ये जो ऑफिशियल पीटीए वाला lg v60 है ना, इसका एक चीज़ माइंड में रखना, ये एंड्रॉइड इलेवन वर्जन से ऊपर आ रहा है, उससे आगे अपडेट नहीं होगा। जो इसमें सी पी I D prove आते हैं वी सिक्सटी, वो एंड्रॉइड थर्टीन तक चले जाते हैं, लेकिन ये जो ऑफिशियल वाला ये एंड्रॉइड इलेवन से आगे नहीं जाएगा। लेकिन एंड्रॉइड इलेवन पे होने की वजह से भी स्टिल परफॉर्मेंस में कोई भी डिफरेंस नहीं आता। दूसरा जो Kit phone है वो है एक्सपीरिया फाइव मार्क टू। ये जो फ़ोन है ये भी प्रीमियम सोनी का फ़ोन है, आपको पता है इंटरनेशनल मार्केट के बड़े महंगे फ़ोन होते हैं। पाकिस्तान में क्योंकि ये जिस चैनल के थ्रू आ रहे होते हैं तो ज़रा सस्ते मिल जाते हैं। फोर्टी सिक्स के आसपास ये मतलब साफ़ सुथरी कंडीशन में नॉन पी टी ए चार टैक्स पचास के आसपास आपको अच्छी कंडीशन में मिल जाता है। आठ एक सौ अट्ठाईस वाला है, रिव्यू उसका अवेलेबल है, थोड़े बहुत इसके भी pros and cons definite mention है रिव्यू में, वो आप देखोगे आपको आइडिया मिल जाएगा। ओवरऑल रिकमेंडेड है। उसके अलावा अगर कुछ कैमरा के लिए आप देखना चाहते हो, ये जो दो Kit phones थे प्रीवियस वाले, ये तो तगड़े गेमिंग कैटेगरी में आते थे ना, कैमरा में देखना चाहते हो तो फिर वो आता है पिक्सल फोर ए फाइव जी। ये भी कोई बावन तिरपन हज़ार रुपये की कैटेगरी में साफ़ सुथरी कंडीशन वाला जो फ़ोन है वो आपको मिल जाता है ऑफिशियल पीटीए में, और चार हज़ार रुपया टैक्स है इसका, यही इसमें टैक्स इंक्लूडेड है। कैमरा के लिए अच्छा है, बैटरी पे थोड़ा कंप्रोमाइज़ है, अठतीस सौ पचासी एम एच का नंबर थोड़ा छोटा है, बाकी यूज़र एक्सपीरियंस कैमरा परफॉर्मेंस वहाँ पे ठीक है। उसके अलावा एक पचास की कैटेगरी में आपको फ़ोन मिलेगा मोटोरोला का एज ट्वेंटी ट्वेंटी वन। अब ये जो फ़ोन है इसके डिफरेंट वेरिएंट आपको पैंतालीस के नीचे भी मिल जाते हैं, लेकिन ये जो अड़तालीस पचास वाला वेरिएंट है मोस्टली ये चल रहा है मार्केट में आठ दो सौ छप्पन वाला। और हाँ, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का एक स्मूथ डिस्प्ले है, I P S display है, कंटेंट देखने के लिए ठीक है। स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी का जो हार्डवेयर है यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिलती है, सिक्सटी एफ पी एस की गेमिंग भी ये करवा देता है। रिव्यू मेरा अवेलेबल है, इस पर आप वो रिव्यू भी कंसीडर कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप आईफोन में जाना चाहते हो तो पचपन हज़ार रुपये की या पचास हज़ार रुपये की कैटेगरी में आपको आईफोन एक्स आर मिलता है, पुराना ज़रूर है लेकिन स्टिल आप इसको ले सकते हो। और जो बैटरी हेल्थ है इसकी रिकमेंडेड है कोई नाइन्टी परसेंट के आसपास की जो बैटरी हेल्थ है ना उसको कंसिडर करना, थोड़ा सा कंपैरेटिवली बेटर बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा। सिक्सटी एफ की गेमिंग करवाता है तो आईफोन एक्स आर भी आप देख सकते हो। और ये जो Kit phones मैं video में बता रहा हूँ ना, अक्सर लोगों के माइंड में ये डाउट होता है कि भाई इसको बाई कैसे करेंगे, हमारी सिटी से तो मिलता नहीं है, अगर मिलता भी है जाके ले लेंगे तो चूना लग जाएगा, चेक नहीं करना आता। तो इसका एक सिंपल सोल्यूशन है, ये मेरी स्क्रीन पे नंबर नज़र आ रहा है video पे, ये मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर है, इसके अलावा कोई भी नंबर नहीं है। इनसे आप मेरा टेस्टेड यूनिट ले सकते हो, अब यह है कि दो तीन दिन की वारंटी भी ऑफर की जाती है। अगर आपके यूनिट में फिर भी कोई ऊपर नीचे कोई चीज़ निकल आती है, यूनिट वापस भिजवाओ, पैसे वापस ले लो। अब इससे टेंशन फ्री सर्विस तो आपको कोई नहीं मिल सकती। तो अगर आपको कोई किट फ़ोन में ऑप्शन चाहिए, रिलायबल चीज़ लेना चाहते हो, आपको टेस्ट नहीं करना आता, तो बेफिक्र होकर अब मेरी टीम से मंगवा सकते हो। पूरे पाकिस्तान में सर्विस प्रोवाइड की जा रही है। अब देखो साठ से सत्तर हज़ार रुपये की रेंज है और मैं बड़ा स्पीड से मूव करूंगा क्योंकि वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो रही है। बॉक्स पैक में जाते हो तो आपके पास यहाँ पे कोई एक दो ऑप्शन आ जाती है, लेकिन अभी एक ही ऑप्शन मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूँ, वो है रेडमी नोट तेरह प्रो। इस फ़ोन को मैंने रिव्यू किया था कंप्लीट प्रोज एंड कॉन्स के साथ, तो कुछ कंडीशनल रिकमेंडेशन दी थी कुछ यूजर्स के लिए कि जिनको रेडमी का फ़ोन चाहिए वो नोट तेरह प्रो जो आठ दो सौ छप्पन वाला ना, पचहत्तर प्राइस है, सत्तर इकहत्तर के आसपास मिल रहा है, वो इस फ़ोन की तरफ देख सकते हैं। बट सजेशन मेरी यही है कि पहले मेरा रिव्यू देख लेना, प्रोज एंड कॉन्स देख लेना, फिर डिसाइड करना। दूसरा जो फ़ोन है मेरे पास वो है ओप्पो रेनो इलेवन एफ। ये मेरे प्राइमरी सिम कार्ड इस फ़ोन में लगा हुआ है। इस फ़ोन को मैं पिछले कुछ दिनों से चला रहा हूँ, रिव्यू जल्दी पोस्ट करने वाला हूँ, फिर ही मैं इसके बारे में कुछ रिकमेंडेशन दे पाऊंगा। अभी के लिए इसको मैं लिस्ट में इंक्लूड नहीं कर रहा। उसके अलावा कुछ किट फ़ोन्स की तरफ आप जाते हो तो आपको एक्वस आर सिक्स मिल जाता है, कुछ साठ पैंसठ हज़ार रुपये की कैटेगरी में। अगर आपको क्लियर डिस्प्ले वाला मिले ना तो गेमिंग के लिए आप देख सकते हो, क्योंकि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का हार्डवेयर है। उसके अलावा यहाँ पे आपके पास मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। कुछ प्रोज एंड कॉन्स इसके भी हैं, मैंने रिव्यू में मेंशन किया हुआ है, उसको देख लेना। एक्वस के फ़ोन के बारे में बस एक चीज़ अपने माइंड में रखना कि इनके जो पार्ट्स हैं वो नहीं मिलते पाकिस्तान में। इंपोर्टेड शशका तो ज़रूर है प्रीमियम वाला, अगर कहीं पे कुछ डैमेज हो गया पार्ट्स नहीं मिलेंगे, जितनी देर चलाते रहो चलाते रहो। उसके अलावा फर्दर जाते हो तो आईफोन 11 आपको मिल जाएगा पैंसठ से सत्तर हज़ार रुपये की रेंज के अंदर, स्टिल 2024 में आप ले सकते हो। कैमराज के लिए बहुत अच्छा है, वैसे यूज़ के हिसाब से आप काफ़ी अच्छा। अगर आपको आईफोन लेना तो आईफोन 11 फैक्ट्री अनलॉक में देख सकते हो। जेवी में लोगे तो और सस्ता थोड़ा सा मिल जाएगा साठ की कैटेगरी में। बैटरी हेल्थ रिकमेंडेड है 90% या इससे ऊपर की बैटरी हेल्थ लेना ताकि आपको मतलब अच्छा बैटरी बैकअप मिले। मोटोरोला का एक एज में फ़ोन चलता है मार्केट में, काफ़ी पॉपुलर है, motorola edge plus 2020, ये भी फ़ोन आप देख सकते हो। इसको भी मैंने रिव्यू किया हुआ, काफ़ी अच्छा कर्व है इसका, परफॉर्मेंस स्नैपड्रैगन 865 वाली है, बैटरी भी पाँच हज़ार एम एच की है, कैमरा भी डिसेंट कैटेगरी को टच कर लेते हैं। साठ से पैंसठ हज़ार रुपये की कैटेगरी में ये ऑफिशियल पी टी अप्रूव मिल जाता है, अच्छी कंडीशन वाला। रफ कंडीशन वाले जो इसमें फ़ोन है motorola edge plus में, वो मैं आपको रिकमेंड नहीं करता। अगर लेना है तो अच्छी कंडीशन वाला ले लेना। इस कैटेगरी में वन प्लस को नहीं भूला जा सकता है, क्योंकि देखो वन प्लस ऑफिशियल तो नहीं आता पाकिस्तान में, लेकिन इनका बहुत बड़ा मार्केट शेयर है जो आजकल इनके किट फ़ोन चल रहे हैं। तो वन प्लस सेवन टी को मैं अभी इंक्लूड नहीं करना चाहूँगा क्योंकि उसका बैटरी सेल बहुत ज़्यादा छोटा है और हैवी यूज़ में बहुत हीट भी करता है और फिर शेड के बहुत इश्यूज आ जाते हैं। तो वन प्लस एट से मिनिमम सब स्टार्ट करना अगर आपने लेना है तो पैंसठ हज़ार रुपये की कैटेगरी में वन प्लस एट आपको मिल जाएगा एट जी बी वाला, और इसमें ड्यूल सिम ग्लोबल वाले जो वेरिएंट है ना वो रिकमेंडेड है। जो सिंगल सिम वाले हैं उनमें बहुत रोले हैं, मैंने रिव्यू किया था उसमें वो फ़ोन रगड़ा गया मेरे हाथों, लेकिन जो ड्यूल सिम ग्लोबल वाले बाद में आना स्टार्ट हुए हैं ये ठीक है। और जो कन्वर्टेड वाले हैं, ड्यूल सिम कन्वर्टेड होते हैं सिंगल सिम से, वो भी मत लेना, सिर्फ ड्यूल सिम ग्लोबल फ़ोन लेते हुए रीसेट कर दोगे ना मौके पे, अगर वो कन्वर्टेड होगा तो वो वापस सिंगल सिम पे चला जाएगा, तो जो नहीं जाएगा वो ड्यूल सिम ग्लोबल है। वैसे भी आपको एक आइडिया मिल जाएगा दुकानदार से, किसी अच्छी दुकान से बाय कर लेना। तो वन प्लस एट रिकमेंडेड है, कैमराज अच्छे हैं, परफॉर्मेंस तगड़ी है, यूज़र एक्सपीरियंस बहुत ज़बरदस्त है इनका स्टिल।
और वन प्लस एट टी ये बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी में आता है, इसका dual SIM global variant I think और ये भी कोई सिक्सटी सिक्स से सेवेंटी थाउजेंड के आसपास कहीं पे फॉल करता है, तो ये भी रिकमेंडेड आप ले सकते हो। बस वन प्लस के फ़ोन्स में ना एक तो देखो मेटल ग्लास की बिल्ड क्वालिटी थोड़ा सा हीट कर सकते हैं थोड़ा हैवी यूज़ में, लेकिन एक्सपीरियंस अच्छा रहता है। इनमें शेडेड वाला मत लेना, ड्यूल सिम ग्लोबल वाला लेना। और आजकल ना थोड़ा सा इशू चला हुआ है ग्रीन लाइन का, कोई बंदा अपडेट करता है उसके ग्रीन लाइन आ जाती है, कोई बंदा अपडेट नहीं करता उसके भी ग्रीन लाइन आ जाती है। तो ये इशू आजकल वन प्लस के ऊपर चल रहा है। और अगर खुदा ना खासा किसी फ़ोन में ग्रीन लाइन आ गई तो उसकी तो एक तो रीसेल वैसे ही डाउन जो चली जानी है, और अगर आप पार्ट्स को रिप्लेस कराते हो वो थोड़े से एक्सपेंसिव हैं। तो ये चीज़ भी अपने माइंड में रखना वन प्लस को लेते हुए। जो मेरी फाइनल प्राइस रेंज है वो है एटी से हंड्रेड के की। जल्दी से मैं इसको कवर अप करता हूँ। इस कैटेगरी में आप जो वन प्लस की नाइन सीरीज़ है ना वो देख सकते हो। जैसे वन प्लस नाइन आ रहा है, ये आपको सत्तर से पचहत्तर की कैटेगरी में खैर मिल जाएगा। ड्यूल सिम ग्लोबल वाला ही लेना है इसके अंदर भी, और ऊपर से जो वन प्लस नाइन सीरीज़ है ये एटी के के आसपास ना, मतलब आजकल पचहत्तर से अस्सी के आसपास चल रही है, डिफरेंट वेरिएंट्स है। लेकिन अगेन मैं कह रहा हूँ ड्यूल सिम ग्लोबल वेरिएंट ही लेना, और ग्रीन लाइन वाला जो इशू है ना, वो जो रिस्की फैक्टर है वो अपने माइंड में थोड़ा सा रख लेना। आप हो सकता ना आए, हो सकता आ जाए आपके फ़ोन में, तो ये चीज़ें हैं थोड़ी सी। उसके अलावा पिक्सल का एक फ़ोन आ रहा है गूगल पिक्सल सिक्स है, ये सिंगल सिम ऑफिशियल अप्रूव आपको नब्बे से पचानवे हज़ार रुपये की रेंज में मिल जाता है। वैसे तो ये नॉन पीटी में पचपन साठ हज़ार रुपये का, ये इसका टैक्स ज़्यादा होता है, लेकिन दुकानदार आजकल क्या जुगाड़ लगा रहे हैं, सिंगल सिम को अप्रूव करवाते हैं, दूसरा आई किसी और फ़ोन का, तो ये फ़ोन बन जाता है कोई नब्बे पचानवे के आसपास ऑफिशियल अप्रूव। तो इतनी कैटेगरी में ये भी सिंगल सिम जो चलाने वाले हैं उनके लिए बड़ी अच्छी ऑप्शन बन जाती है। आईफोन्स में जो ऑप्शंस हैं, आईफोन 11 प्रो आपको मिल जाता है कोई पचासी नब्बे हज़ार रुपये की रेंज में, दो सौ छप्पन जी बी वाला नॉन पी टी ए की बात कर रहा हूँ। पी टी ए में तो इनकी प्राइसेस मतलब काफ़ी ऊपर चली जाती हैं, तो जिन्होंने नॉन पी टी ए यूज़ करना है, कोई साथ में वाईफाई की डिवाइस रख के, तो वो आप देख सकते हो। उसके अलावा आईफोन ट्वेल्व हंड्रेड के के आसपास एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला नॉन पी टी ए मिल जाता है फैक्ट्री अनलॉक का। और दूसरा ये है कि पचासी नब्बे हज़ार के आसपास चौंसठ जी बी वाला भी इनका आता है। तो कोशिश यही करना है कि एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला अगर कोई नब्बे पचानवे में मिल जाए, कोशिश करके, क्योंकि मार्केट में ना प्राइसेस डेली बेस पे अप डाउन हो रही होती हैं, तो इसका आइडिया नहीं है। तो मैं एक आपको एस्टिमेटेड प्राइस बता रहा हूँ। तो दोस्तों ये था मेरा एक फेयर मार्केट एनालिसिस की बेस पे जो फ़ोन्स मैं आपको रिकमेंड कर सकता था बीस पच्चीस हज़ार रुपये से लेके हंड्रेड के की रेंज तक, चाहे वो बॉक्स पैक की कैटेगरी में हो, चाहे वो Kit phones हो, चाहे कोई यू, यू मतलब यूज्ड आईफोन्स हो। तो I hope कि ये video आपको काफ़ी हेल्प करेगी अपनी प्राइस के हिसाब से एक अच्छा फ़ोन डिसाइड करने में, एक value for money phone buy करने में। किस फ़ोन को बाय करने वाले हो बाय the way video के कमेंट्स में मुझे ज़रूर बता के जाना। video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ अगली video में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।